नमस्कार, हैदराबाद सिटी पुलीस इस जोन के तरफ से खास करके चादरगाट और साइदाबाद पुलीस टेशन लिमिट में पिछले कुछ दिनों में दो सेंसेशनल प्रॉपर्टी ओफेंसेज हुए थे ये दोनों पुलीस टेशन के आफिसर्स एक रेकॉर्ड टाइम में ये दोनों केस को डिटेक्ट किये और अरेस्ट और उसके बाद सीजर से पता चला कि टोटल जो प्रॉपर्टी सीज हुआ है वो लगभग 12,50,000 रुपे का है जिसमें गोल्ड ओर्नमेंट 22 तोलाज का भी र पहला केस है जिसके कंप्लेनेंट है श्रीमती आर लक्ष्मी प्रसन्ना वाइफ ऑफ साई राम कृष्णा एज 60 ये हाउस वाइफ का काम करती हैं मोनिस्पल कॉलिनी चादरगाट हैदराबाद और ये 10-11 तारीक ऑक्टोबर के रात को ये इंसिडेंट हुआ और नेक्स डे ये लोग करीब 10-30 में पुली स्टेशन में आकर कंप्लेन करें इनमेट एपसेंस का जो एमो है जिसके तहत क्रिमिनल एक रोड से तोड करके लॉप ब्रेक करके अंदर गए और उसके बाद अलमीरा से ये लोग पुरा सामान निकालें अरेस्ट के बाद डिटेल ऑफ ओफे अलियस अयूब सन अफ लेट मोहमद इब्राहीम ये सोफा वरकर का काम करता है उसके बाद मोहमद जमीन हुसैन अलियस अबू ये ECIL के पास काम करता है कापरा मुनिस्पॉलिटी आफिस में मोहमद मदूम शाह अली ये साइकिल पंक्चा शॉप के दुकान में काम करता है न इसके उपर काफी सारे क्राइम के का हिस्ट्री है मीर्चोग पुलिस टेशन में ये एक मडर केस में भी इनवाल्व था पहले साइदाबाद पुलिस टेशन में एक अटेंप्ट टू हाउस ब्रेक चादरगाट में एक हाउस थेफ्ट और रिसेंटली फेबरुरी 2019 में ये जेल से बाहर निकला और उसके बाद अगेन ये दुबारा ये क्राहिम का अक्टिविटी शुरू किया अक्यूस टू मुحमद जमीन हसाइन एलियस अबू ये भी साइदाबाद पुलिस टेशन में दो अचबी शरू sürून नगर पुलिस टेशन में एक और्डिनरी थेफ्ट चातनया पुरी पुलिस टेशन में एक अचबी चादरगाट पुलिस टेशन में एक एचबी मीर पेट केस में इंवाल्व है और जो फोर्थ ओफेंडर है वेमुला साई कुमार ये चादरघाट पुलीश टेशन के अलावा मीर पेट में भी इसका इंवाल्वमेंट है तो ये पूरे ओपरेशन में हमारे जो ऑफिसर जिनोंने बहुत अच्छा काम किया उसमें डिटेक्टि जो एसेचो अफ चादरघाट और पूरे टीम मेंबर जिसमें खास करके हमारे कॉंस्टेबल ओफिसर इम्रान, कॉंस्टेबल ओफिसर मुहम्मद बाबा और M. साई कुमार अंडर दे लीडर्शिप ऑफ पी देवेंदर, ACP सुल्तान बजार and overall supervision of T. गोबिंदरेटी, additional DCP East Zone के अंडर में ये बहुत अच्छा काम हुआ है। इसमें उनके कैशियर टेबल से ये सब कुछ निकाला गया। इस केस में पूरे रिकवरी होने के बाद जो अरेस्ट हुए लोग उनके सब को रिमांड कर दिया गया है। और दूसरे केस में हमारे D.I.P. सुरेश, D.S.I.P. माधव कुमार, के स्रीनिवास, SHO of और उनके साथ हमारे कॉंस्टेबल ओफिसर वंसी, कॉंस्टेबल ओफिसर के अशोक कुमार, साइधाबाद पूलिस सेशन के, under the guidance of M. सुदर्शन, A.C.P. मलक पेट, and overall supervision, T. गोबिंद रेड़ी, additional D.C.P. East Zone. सब को हम तहे दिल से शुक्रियादा करते हैं, उनकी काम की साबाशी देते हैं उनको, और ऐसे मौके पे प्रेस के तरफ से, मीडिया के तरफ से, पब्लिक को एक अपील भी करते हैं, कि जब आप घर से बाहर जा रहे हैं, खास कर कि अगर आप लंबे समय के लिए घर से बाह शेस ध्यान रखें और ऐसे मौके पे आप अपने नेबर्स को भी बता सकते हैं जिसमें कि अगर नेबर्स कुछ सस्पिशियस चीज देखें तो तुरंद डायल हंडेट करके पुलीस को अलर्ट कर सकते हैं थैंक यू सो मच